तो आज हम बात करेंगे NEET 2024 के सारे फिजिक्स के क्वेश्चन के बारे में। पहला क्वेश्चन है, in a vernier calipers N plus one divisions of vernier scale coincide with N divisions of main scale. If one M S D represent point one millimetre the vernier constant. तो दोस्तों आपका वर्नियर कांस्टेंट क्या होता है? लीस्ट काउंट होता है। तो दोस्तों आपको दिया हुआ है N V S D is equal to N plus one M S D. तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं कि जो वन वी एस डी है वो है आपका N plus one upon N M S D. तो आप, आप यहाँ से लीस्ट काउंट निकाल सकते हैं कि जो दोस्तों आप, आ, आपका जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है one M S D minus one V S D. तो फिर दोस्तों आप यहाँ से आप लिख सकते हैं M S D minus N upon N plus one M S D is equal to least count. तो दोस्तों अब यहाँ से आप कॉमन करके लिख सकते हैं M S D into one minus N upon N N plus one is equal to least count. तो दोस्तों जब, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो नीचे तो एन प्लस वन ही रहेगा, ऊपर दोस्तों वन आ जाएगा क्योंकि ये जो एन है इस एन को कैंसिल कर देगा। और एम एस डी आपको मिलीमीटर में दिया हुआ है तो जब आपको उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आपके पास आएगा one upon hundred N plus one. तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। If the monochromatic source in the Young's double slit experiment is replaced by white light then, तो दोस्तों अगर वाइट लाइट से हम डिस्प्लेस करेंगे तो जो लैम्डा है वो आपका डिफरेंट आएगा, तो बीच में तो सेंट्रल ब्राइट बनेगा लेकिन आसपास कुछ कलर्ड फ्रिंज भी बनेंगे। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। लॉजिक गेट का आपको बताना है आउटपुट क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखें बी ज़ीरो है तो वाई वन है, बी वन है तो वाई ज़ीरो है, बी ज़ीरो है तो वाई वन है और बी वन है तो वाई ज़ीरो है। मतलब ये जो है बी का उल्टा कर रहा है, मतलब ये बी बार कर रहा है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको इसका टर्मिनल वोल्टेज बताना है। तो दोस्तों टर्मिनल वोल्टेज होता क्या है, ई माइनस I R. आप यहाँ से कमेंट करंट निकाल सकते हैं, तो टेन अपॉन ये सीरीज़ में है तो फोर प्लस वन फाइव, तो ये आपका टू आ गया। तो ये, ये आपका हो जाएगा ई माइनस I R यानी कि ten minus two into internal resistance one, तो ये आपका टेन माइनस टू एट आ जाएगा। तो ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट। क्वेश्चन दोस्तों, in a uniform magnetic field of point zero four ninety a magnetic needle performs twenty complete oscillations in five seconds. तो आप यहाँ से टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। एक ऑसिलेशन में कितना टाइम, टाइम दो, दोस्तों लगेगा, अगर ट्वेंटी में फाइव लग रहा है तो फाइव अपॉइंट ट्वेंटी लगेगा, यानी कि टाइम पीरियड आपके पास आ गया वन बाई फोर। और दोस्तों टाइम पीरियड जैसे ही आप निकालेंगे इसका दोस्तों आपको रिलेशन पता होना चाहिए two pi under root I by M B. तो यहाँ से आप दोस्तों एम निकाल सकते हैं और एक्स की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आपका ट्वेल्व एट्टी पाई स्क्वायर आपका ये डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आप निकाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों ये क्वेश्चन है आपके सामने, a wire of length L and resistance hundred ohm is divided into ten equal parts, यानी कि सबका जो रेजिस्टेंस है वो आपका टेन ओम हो जाएगा। और the first five parts are connected in series, तो यहाँ से आप फाइव पार्ट्स को जब कनेक्टेड इन सीरीज करेंगे तो वो फिफ्टी ओम हो जाएगा। और जो लेकिन जो दोस्तों आपके जो नेक्स्ट है उनको आपने क्या कर दिया है, पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है। तो टेन को जब आप पाँच बार पैरेलल में कमेंट कनेक्ट करेंगे तो वह आपका टू हो जाएगा, तो फिफ्टी प्लस टू आपका फिफ्टी टू ओम आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन दोस्तों, a horizontal force of ten newton is applied to block A as shown in figure. The mass of block A and B are two K G and three K G. आपको बताना है कि force exerted by block A on block B क्या होगा। तो दोस्तों ये पूरा सिस्टम है तो ये साथ में चलेगा। तो फोर्स इज इक्वल टू दोस्तों आपका होता है एम ए। तो आप इस सिस्टम का एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। तो टेन अपॉन टोटल मास, तो ये आपका फाइव आ गया। तो टू जो है पूरे सिस्टम का है, इसके ऊपर हम फोर्स देख लेते हैं। तो फोर्स आपका क्या हो जाएगा एम ए, यानी कि फोर। अब जो फोर है दोस्तों ये इसको मिल गई तो ये आगे दे देगा सिक्स न्यूटन की, तो ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, a tightly wound hundred turns coil of radius ten centimetre carries a current of seven ampere. The magnitude of magnetic field at the centre of coil. तो दोस्तों ये magnetic field at the centre of coil का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught by two pi I by A. तो ये आपका फॉर्मूला होता है। तो आप दोस्तों आपको म्यू नॉट पता है, आई पता है, ए पता है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आएगा फोर पॉइंट फोर मिली टेस्ला। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, in an ideal transformer the turn ratio N P by N S is equal to one S one by two. अब आप, आपको दोस्तों V S by V P बताना है। तो दोस्तों आप ये जानते हैं for an ideal transformer N P by N S is equal to V P by V S. तो दोस्तों V P by V S भी N P by N S के इक्वल आ जाएगा one by two. V S by V P इसका उल्टा हो जाएगा टू बाई वन। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मैच करना है आपको। The graph which shows the variation of one by lambda square with its kinetic energy E. तो दोस्तों आप जानते हैं जो आ, आपका जो लैम्डा होता है वो होता है आपका एच बाई पी। तो लैम्डा जो है आप, आप इसको लिख सकते हैं, ये जो पी है उसको आप under root two M E लिख सकते हैं काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में। तो लैम्डा स्क्वायर आपका आ जाएगा H by two M E, ये आपका आ, आ गया। तो वन बाई लैम्डा स्क्वायर के साथ दोस्तों आ, आपका ग्राफ कैसे बनेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगा, क्योंकि जो लैम्डा स्क्वायर है वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है के ई का। तो जो वन बाई लैम्डा स्क्वायर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको ये स्टेटमेंट हुए हैं, atoms are electrically neutral as they contain equal number of positive and negative charge. तो ये तो आपका सही स्टेटमेंट है। Atoms of each element are stable and emit their characteristic spectrum. तो दोस्तों ये एन सी आर टी में ईच तो नहीं दिया हुआ है, मैनी दिया हुआ है। तो आपका जो वन है वो, वो टू है, लेकिन टू जो है वो इनकरेक्ट है। तो आपका ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, a bomb is whirled in a horizontal plane by means of a string with a initial speed of omega RPM. The tension in the string is T. If the speed becomes 2 omega while keeping the same radius, tension in the string becomes. तो दोस्तों टेंशन जो है यहाँ पर उसका काम कर रही है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का। तो एम ओमेगा आर स्क्वायर हो जाएगा।
माफ़ कीजिएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर ये यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देखें जो टाइम पीरियड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ओमेगा स्क्वायर के। तो आ, अगर आप इसको टू टाइम्स करेंगे तो जो टेंशन है वो आपका फोर टाइम्स हो जाएगा, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको मैच करना है ए एंड बी। तो दो, दोस्तों जो इसमें जो फोर्थ है वो आपका क्वाड्रेंट जो है वो सोलर सेल को डिस्प्ले कर रहा है, तो ये तो आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आपका जो बी इनकरेक्ट है कि जो रिवर्स बायस में जो करंट आता है वो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर के की वजह से आता है। ऐसा दोस्तों रिवर्स बायस में नहीं होता है, इसीलिए ए जो है आपका करेक्ट है, लेकिन जो बी है वो आपका इनकरेक्ट है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। A thermodynamic system is taken through the cycle A B C D A, the work done by the gas along the path B C. तो दोस्तों जो बी सी है इसमें आप बी सी में देखिए कि जो डेल्टा वी है वो आपका क्या है, जीरो है, और वर्क डन आपका क्या होता है, पी डेल्टा वी होता है। डेल्टा वी जीरो है तो work done by the gas जो है वो आपका ज़ीरो है, तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये a thin spherical shell is charge by some source, the potential difference between two points C and P. तो दोस्तों एक सेंटर पे है और एक ये पी है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो वी जो है एक थिन स्पेरिकल सेल में, हॉलो स्फीयर में क्या होता है, K P by K Q by R होता है, जो कि दोस्तों आपका कांस्टेंट होता है। तो ये कांस्टेंट है तो मतलब ये जो इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है वो आपका ज़ीरो होगा, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। The moment of inertia of a thin rod about an axis passing through its mid point and perpendicular, तो ये तो आपका M L square by twelve होता है, is equal to twenty four hundred gram per centimetre square. तो ये आपका तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ गया। लेंथ आपको दोस्तों दिया गया है जब आपको मास पता है, तो दोस्तों अब यहाँ से आप लेंथ को निकाल सकते हैं। जब आप निकालेंगे तो ये दोस्तों अंडर रूट सेवेंटी टू आएगा, तो ये क्लोज जाएगा एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, a particle moving with uniform speed in a circular path maintains. तो दोस्तों यूनिफॉर्म स्पीड में वो अगर ट्रैवल कर रहा है तब भी उसकी जो वेरिंग वेलोसिटी और वेरिंग एक्सेलरेशन है, क्योंकि उसकी डायरेक्शन बदल रही है तो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन है दोनों वेक्टर हैं। क्वेश्चन दोस्तों, if c is the velocity of light in free space, the correct statement about photon among the following is. तो E is equal to H nu, तो ये तो आप जानते ही हैं, तो ए तो आपका करेक्ट हो जाएगा। The velocity of photon is c, तो ये भी सही स्टेटमेंट है। P is equal to H nu by c, तो दोस्तों आपका जो लैम्डा हो होता है वो एच बाई पी होता है, और जो पी है तो यहाँ से आ जाएगा एच बाई लैम्डा, और वी दोस्तों सी, और जो आपका फ्रीक्वेंसी होता है वो आपका सी बाई लैम्डा होता है, जो तो जो लैम्डा जो है वो सी बाई एफ हो जाएगा, एफ ऊपर चले जाएगा। तो ये भी आपका दोस्तों सही स्टेटमेंट है। ए बी सी आपके सही स्टेटमेंट है, तो बी ऑप्शन आपका वैसे करेक्ट हो जाना चाहिए। ये भी दोस्तों सही स्टेटमेंट है कि in photon electron collision both T E and total momentum are conserve, तो ये आपका सही स्टेटमेंट हो जाएगा। और फोटोन में दोस्तों कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं होता है, इसलिए ये आपका गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। At any instant at time t the displacement of particle is two t minus one under S I unit. Under the influence of force of five newton the value of instantaneous power. तो दोस्तों पावर होता क्या है? पावर दोस्तों आपका होता है एफ डॉट वी। आप दोस्तों यहाँ से वी निकाल सकते हैं D x by D T करके, आपको डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है। टू टी माइनस वन को जो आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास टू बचेगा, क्योंकि जो वन है उसका तो जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट है, और जो टू टी है उसका टू बचेगा, तो आपका ये अब टू आ गया है। तो आप टेन, अब दोस्तों जो फोर से आप यहाँ से निकाल सकते हैं फाइव डॉट टू, यानी कि फाइव इंटू टू टेन आपका सही आंसर हो जाएगा। तो ए ऑप्शन दोस्तों आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ, यहाँ पर आपसे कहा गया है कि ये एक राइट एंगल प्रिज्म है, थर्टी डिग्री के एंगल पर वो एंटर कर रही है और ऐसे वो निकल जा रही है। मतलब दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर ये क्रिटिकल एंगल आपका एंगल आई बनकर आ रहा है। तो आप, अब हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम, हम यहाँ पर स्नेल्स लॉ जब लगाएंगे तो वन इंटू साइन थर्टी यानी कि one by two is equal to sine. अब दोस्तों हमको यहाँ पर चाहिए एंगल, तो यहाँ पर नाइन्टी डिग्री है, इसको हम दोस्तों थीटा कह लें तो ये साइन नाइन्टी माइनस थीटा आपका हो जाएगा। Sine ninety minus theta into यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसको म्यू कहा गया है। तो यहाँ पर दोस्तों आप इसको कर सकते हैं sine ninety minus theta is equal to mu cos theta. तो दोस्तों अब आप यहाँ से कॉस थीटा निकाल सकते हैं वन बाई टू म्यू। तो दोस्तों अब ये जो है यहाँ पर जो थीटा आपका बन रहा है वो आपका क्रिटिकल एंगल बन रहा है, और आप जानते हैं कि साइन सी जो होता है आपका वन बाई म्यू होता है, तो यहाँ पर जो साइन थीटा है आपका वन बाई म्यू आ जाएगा। अब आप दोनों के स्क्वायर को जो, जो जोड़ देंगे तब आपका जो म्यू है वो आपका रूट फाइव बाई टू आपका बनकर आ जाएगा। तो बी ऑप्शन, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे दोस्तों आपको बताना है equivalent capacitance between A and B. तो दोस्तों यहाँ पर ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज बनेगा तो इसको तो आप कैंसिल कर सकते हैं। टू और टू दोस्तों जब सीरीज़ में होंगे तो ये आधे हो जाएंगे, तो ये आपका वन म्यू, म्यू फेराड बनेगा, यहाँ पर भी वन म्यू फेराड बनेगा। जब ये पैरेलल में होंगे तो सीधा सीधा जुड़ जाएंगे तो वन प्लस वन टू हो जाएगा। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the quantities which have the same dimensions as dash of solid angle. तो दोस्तों सॉलिड एंगल जो होता है उसके ऊपर कोई भी डायमेंशन नहीं होते हैं। तो दोस्तों जो आपका स्ट्रेन है डेल्टा एल बाई एल, इसके पास भी कोई डायमेंशन नहीं है, और दोस्तों जो आपका एंगल है उसके पास भी कोई डायमेंशन नहीं है। तो आपका ये जो ए ऑप्शन है वो सही स्टेटमेंट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the maximum elongation of a steel wire of a one metre length is the elastic limit of steel, यानी कि आपको स्ट्रेस दिया हुआ है और यंग मॉडुलस दिया हुआ है, तब आपको बताना है मैक्सिमम एलोंगेशन क्या होगा। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो गामा होता है, गामा दोस्तों आपका होता है स्ट्रेस Upon delta L by L, जिसको आप स्ट्रेन कहते हैं। तो यहाँ पर डेल्टा एल है, एल लेंथ तो आपके वन है, तो आप ये डेल्टा एल से आप निकाल सकते हैं स्ट्रेस अपॉन गामा। तो जी एट इंटू टेन की power eight upon two into ten की पावर इलेवन, तो ये आपका फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर आएगा, तो फोर मिलीमीटर। तो ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ये आपको दिया हुआ है a solid in the above diagram a strong bar magnet is moving towards solenoid 2 from solenoid 1, the direction of induced current in solenoid 1 and that in solenoid 2। तो दोस्तों यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड जाएगी, तो मैग्नेटिक फील्ड को ये दोस्तों अपोज करेगा। तो जब ये दोस्तों मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करेगा तो अब इसमें जो करंट होना चाहिए वो ए टू बी आपका होना चाहिए, तभी ये मैग्नेटिक फील्ड को अपोज कर पाएगा। तो ये आपका ए बी हो जाएगा। और दोस्तों जो मैग्नेटिक फील्ड है वो साउथ की तरफ आएगी, तब इसको दोस्तों अपोज करने के लिए डी से सी जाना पड़ेगा, तब तभी ये अपोज कर पाएगा। तो ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। The mass of a planet is one tenth of the earth and the diameter is half that of the earth, the acceleration due to gravity. तो दोस्तों आप जानते हैं जी होता है आपका G M by R square. और दोस्तों जो जी है यहाँ पर आपको दिया हुआ है, जो मास है वो आपका एम बाई टेन है, जो और जो आर है वो आ-, आपका क्या है आर बाई टू है, क्योंकि डायमीटर भी हाफ है, तो ये आर बाई टू का होल स्क्वायर। तो यहाँ से ये दोस्तों four by ten into normal G आ रहा है, तो यहाँ से ये दोस्तों थ्री पॉइंट नाइन टू के पास जाना चाहिए, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपको वो मैच करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको स्पेक्ट्रल लाइन दी हुई है और यहाँ पर वेवलेंथ दी हुई है। तो दोस्तों जब सबसे लंबा ट्रांजिशन होगा तब जो आपकी वेवलेंथ बनेगी वो सबसे छोटी बनेगी। तो ये N two is equal to six से N one equal to two, ये आपका सबसे बड़ा ट्रांजिशन है, तो ये आपका डी का वन हो जाएगा। तो डी का वन दोस्तों सिर्फ इसमें है, तो आपका ये बी करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों सबसे छोटा ट्रांजिशन जो है वो आपका ये है टू से थ्री, तो इसमें से सबसे बड़ी बनेगी तो ए का थ्री हो जाएगा। तो ऐसे भी आप वेरीफाई कर सकते थे, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। An unpolarised light beam strikes the glass surface at Brewster's angle then. तो दोस्तों जब ब्रूस्टर एंगल पे वो स्ट्राइक करेगी तब क्या होता है दोस्तों, जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो आपकी पूरी तरीके से पोलराइज हो जाएगी, लेकिन जो रिफ्रैक्टेड है वो पार्शियली होगी। तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको मैच करना है जीटा की वैल्यू को। तो दोस्तों जो फेरोमैग्नेटिक होते हैं उनकी जी-, जीटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा बड़ी होती है वन से, तो आपका जो बी है उसका तो थ्री जाएगा, तो इसको तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं। और दो-, दोस्तों जो आपके जो पैरामैग्नेटिक हैं वो स्लाइटली अट्रैक्ट होते हैं, तो उनका स्मॉल पॉजिटिव नंबर होता है, तो सी का फोर हो जाएगा। तो बी का थ्री, सी का फोर, आपका ए ऑप्शन बन जाएगा। डायमैग्नेटिक में दोस्तों वो वन से थोड़ी सी छोटी वैल्यू होती है, नेगेटिव के पास होती है। और दोस्तों जो नॉन मैग्नेटिक होते हैं उनमें तो जीटा जीरो होता है, तो डी का वन हो जाएगा, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो। दोस्तों two bodies A and B of the same mass undergo completely inelastic one D collision. The body A moves with velocity v one while the body B is at rest before collision. Velocity of the system after the collision is v two. तो आपको V one by V two का रेशियो बताना है। तो सबसे पहले सिर्फ एम चल रहा था तो उसका जो मोमेंटम होगा वो होगा एम वी वन, और दूसरे वाले का तो कोई नहीं होगा क्योंकि उसकी वेलोसिटी ज़ीरो थी। अब दोस्तों जब ये इन इन इलास्टिक कॉलिजन कर रहे हैं तो ये चिपक जाएंगे तो M one plus M two हो जाएगा। अब ये we to के साथ बनेंगे। आपको दिया हुआ है दोनों का मास बराबर है तो M V one is equal to two M V two. तो जो we one है वो आपका टू we to है, तो V one by V two का रेशियो क्या हो जाएगा दोस्तों, टू बाई वन हो जाएगा। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट क्वेश्चन। दोस्तों ये आपके सामने आ, आपको ये न्यूक्लियर एमिशन दिया हुआ है, मास नंबर और एटॉमिक नंबर आपको बताना है क्यू का। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिए सबसे पहले अल्फ़ा आपका होगा एमिशन, तो ये क्या होता है डबली चार्ज हीलियम आयन। तो यहाँ से आपका फोर जो है आपका मास गिर जाएगा और जो टू है चार्ज गिर जाएगा, तो एटी टू से एट्टी हो जाएगा। जब ये बीटा पॉजिटिव को दोस्तों एम इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव को जब ये एमिट करेगा तो जो आपका जो मास है वो आपका वही रहेगा, लेकिन जो आपका जो चार्ज है वो एक कम हो जाएगा। बीटा नेगेटिव जब एमिट करेगा तो नेगेटिव चार्ज गया तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, एट्टी हो जाएगा। उसके बाद इलेक्ट्रॉन फिर से लूज करेगा तो ये एट्टी वन हो जाएगा। तो ये आपका टू एट्टी सिक्स और एट्टी वन, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों ये है आपका कम क्वेश्चन, आपको दोस्तों बताना है amplitude and time period of motion. तो एम्पलीट्यूड तो दे, देखने से पता चल ही रहा है A sine omega T plus five, तो यहाँ से ये फाइव आ जाएगा और यहाँ पर मीटर दिया हुआ है तो फाइव मीटर आए आना चाहिए, तो सेंटीमीटर तो आप हटा ही सकते हैं। अब ये अब आपको बताना है time period of the motion. तो यहाँ पर ये ओमेगा टी होता है, तो यहाँ पर आपको ओमेगा जो है आपका पाई दिया हुआ है और जो ओमेगा होता है वो आपका टू पाई बाई टी होता है। तो यहाँ से जो आपका टी है वो टू सेकेंड्स आ जाएगा, फाइव मीटर्स और टू सेकेंड्स आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। A thin flat circular disc of radius 4.5 centimeter is placed gently over the surface of water. If surface tension of water is 0.07 Newton per meter, the excess force required to take it away from the surface. तो दोस्तों आपका जो फोर्स होता है वो आपका होता है सरफेस टेंशन इनटू लेंथ। तो यहाँ पर जो लेंथ होगा इसके सरकमफ्रेंस के बराबर होगा, यानी कि टू पाई are. तो जब दोस्तों आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये 19.8 मिली न्यूटन के पास आएगा। ये ध्यान रखिएगा कि आप सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर लें। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको बताना है वाई, आपको बताना है आउटपुट इसका क्या होगा। तो, तो दोस्तों जो ए है इसका ये बार कर देगा क्योंकि यहाँ पर ये गोला लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी ये बी का भी ये बार कर देगा। अब दोस्तों यहाँ पर इन दोनों का जब हम रेसिप्रोकल करेंगे, जब ये रेसिप्रोकल करेगा तो ये क्या करेगा, ये दोस्तों एक और गेट है, तो ये करेगा ए डॉट A bar dot B bar, तो ये आपका हो जाएगा A double bar plus B double bar, तो ये आपका ए प्लस बी यानी कि एंड गेट। क्वेश्चन दोस्तों ये आपके सामने आपको असर्शन रीजन दिया हुआ है, potential V at any axial point at two metre distance R from the centre of the dipole of dipole moment vector P of magnitude four into ten की power minus six coulomb metre is plus minus nine into ten की पावर थ्री वोल्ट। तो ये तो आपका सही हो जाएगा जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे फॉर्मूले के साथ के पी बाई आर स्क्वायर से। तो आप ये, अब आप इसको कर सकते हैं। तो ये जो वी है ये यहाँ पर दोस्तों two K P by R square नहीं हो, होता है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए होता है two K P by R cube. तो आर फॉल्स था तो ए वैसे ही ट्रू हो जाएगा क्योंकि ए और आर फॉल्स का ऑप्शन नहीं है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, the wheel of bullock cart यहाँ पर दिया हुआ है, एक लेवल रोड पर वो रोल कर रहा है और दोस्तों लीनियर स्पीड उसकी वी है इस डायरेक्शन में। और अब आपको बताना है कि अगर P और Q उसके हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट है तब क्या होगा। तो दोस्तों आपको वैसे ही पता है कि जो P है वो फास्टर मूव करेगा Q से, तो आपका ये जो B option है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब parallel plate capacitor is charge by connecting it to the battery through a resistor, the I is the current in the circuit then in the gap between the plates. तो दोस्तों ये तो बहुत ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन है कि इसमें दोस्तों क्या होता है, जो, जो दोस्तों आपका आईडी होता है वो आपके आई के बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट करंट का जो मैग्नीट्यूड होता है वो आई के बराबर होता है और उनकी डायरेक्शन भी सेम होती है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the property which is not of an electromagnetic wave travelling in free spaces. तो दोस्तों वो ट्रांसफ़र इन नेचर होती है, तो ये तो सही है। इलेक्ट्रिक डान इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी डेंसिटी सेम होती है, तो ये भी उनका सही है। वन बाई अंदर root mu naught epsilon naught, ये तो आपका सही है, यही तो आपके सी के इक्वल आता है। दे और they originate from charges moving with uniform speed, ये आपका गलत हो जाएगा। ये दोस्तों ऑसिलेटिंग बी और ई से बनती हैं, तो ये आपका डी ऑप्शन जो है आपका इनकरेक्ट है, तो आपका डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, a small telescope has an objective length of 140 centimetre and eye piece of focal length one focal length five centimetre. The magnifying power of the telescope is. तो दोस्तों जो मैग्नीफाइंग पावर होती है वो होती है F O by F E, इसी को आप मैग्नीफिकेशन भी कहते हैं। तो ये one by forty upon five यानी कि आपका ट्वेंटी एट ऑप्शन हो जाएगा, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, two heater A and B are have power rating of one kilowatt and two kilowatt, तो those two are first connected in series. तो दोस्तों जब, जब आप इन सीरीज को कनेक्ट करेंगे तो इनका उल्टा होता है, इनका पैरेलल जैसे होता है, one into two one one plus two, यानी कि ये आपका टू बाई थ्री आ जाएगा। अब दोस्तों आपको इसका रेशियो लेना है, जब आप इसको सीरीज़ में जोड़ेंगे तो जब आप इसको पैरेलल में जोड़ेंगे तो, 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 तो दोस्तों जब ये जब आप इसको पैरेलल में जोड़ेंगे तब दोस्तों ये जो है सीधा सीधा जुड़ जाएगा। तो two by three upon three यानी कि टू बाई नाइन, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दिया हुआ है, आ, आपको बताना है कि प्रेशर का क्या रिलेशन है। तो दोस्तों यहाँ से यहाँ पर टी बाई we का रिलेशन दिया हुआ है। तो दोस्तों आप जानते हैं P V is equal to N R T. तो दो, दोस्तों जो टी है, अगर आप दोस्तों टी वर्सेस we के ग्राफ का आप रेशियो निकालेंगे तो ये आपका आएगा P by N R into V, या यानी कि जो आपका जो स्लोप है वो आ, आपका क्या है, पी बाई एन आर है। तो जितना बड़ा दोस्तों आपका स्लोप होगा उतना बड़ा प्रेशर होगा। तो जो पी वन है उसका स्लोप सबसे ज़्यादा है, पी पी थ्री का, उसके बाद उसके बाद पी टू का। तो सबसे पहले पी वन, उसके बाद पी टू, उसके बाद पी थ्री। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों ये है आपके सामने we versus T का आपको आपको ग्राफ दिया हुआ है, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ आपको बताना है। सबसे पहले दोस्तों वेलोसिटी बढ़ रही है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा, तो ये होगा। उसके बाद दोस्तों कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन आपका ज़ीरो हो जाएगा, तो ये होगा। तो आपका ये जो सी है वो बहुत अच्छे से मैच कर रहा है, यहाँ पर वो फिर से नेगेटिव में हो, हो जाएगा क्योंकि वेलोसिटी गिर रही है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब आपको बताना है जो बैलेंस ब्रिज को बना सके। सबसे पहले दोस्तों करंट यहाँ से आएगा, तो करंट दोस्तों जब यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर ये जो है ये इसको दोस्तों बना सकता है, क्योंकि जब आप रिवर्स बायस को ऐसा बना दे कि उसका जो ये जो है इसको अगर आप टेन ओम दे देंगे तो ये टेन बाई फिफ्टीन बैलेंस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जब ये जाएगा तो यहाँ पर ये रिवर्स बायस में इनफाइनाइट रेजिस्टेंस होता है, तो ये, ये तो आपका नहीं कर सकता। पैरेलल में दोस्तों जो रेजिस्टेंस आता है छोटे वाले से भी छोटा आता है, तो ये भी बैलेंस नहीं कर सकता। इसमें भी दोस्तों सेम बात है, जब ये जो करंट आएगा ये रिवर्स बायस वाली साइड से आएगा तब इनफाइनाइट रेजिस्टेंस आएगा, तो ए ऑप्शन इसका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। If the mass of a bob in a simple pendulum is increased to thrice its original mass and its length is made half of its original length, then the time period of oscillation is x by 2 times its original time period, the value of x is. तो दोस्तों आप जानते हैं टाइम पीरियड आपका होता है two pi under root L by G. तो दोस्तों जब आप उसको एल बाई टू करेंगे तो ये दोस्तों one by root two time कम हो जाएगा, क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट के, तो ये वन बाई रूट टू हो जाएगा। तो ये ये जो आपका जो टी डैश आएगा वो आपका टी बाई रूट टू आएगा, और वही दोस्तों आपको दिया है ये x by two into T आपको दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से ये आपका दोस्तों रूट टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। The minimum energy required to launch a satellite of mass M from the surface of earth of mass M and radius R in a circular orbit and at an altitude of two R from the surface is. तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर उसकी जो इनिशियल एनर्जी होगी वो होगी आपकी minus G M M by R. अब दोस्तों जब वो वहाँ पर पहुँचेगा तब वो उसकी जो एनर्जी होगी वो हम हमको कुछ कुछ ई प्लस उसको पोटेंशियल एनर्जी उसके साथ देनी पड़ेगी। तो ये five G M M by six R आपको बैठेगा। कैसे? यहाँ पर दोस्तों आपका हो जाएगा G M M by two और जो डिस्टेंस है हम हम सेंटर से लेंगे तो वो थ्री आर हो जाएगा, तो ये सिक्स are. तो जब आप इस सिक्स are को वहाँ भेजेंगे तो ये आपका five G M M by six R आएगा। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों a sheet is placed on a horizontal surface in front of a strong magnetic pole. A force is needed to hold the sheet if there is magnetic. तो ये दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट है। जब वो मैग्नेटिक है तब आपको उसको होल्ड तो करना पड़ेगा, फोर्स आएगा उसमें, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर नॉन मैग्नेटिक है तो दोस्तों फोर्स तो नहीं आएगा, तो आपको होल्ड नहीं करना पड़ेगा, तो बी तो आपका गलत हो गया। Move the sheet away from the pole with uniform velocity if it is conducting. तो ये तो दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट है कि अगर उसको आपको मूव the sheet away करना है क्योंकि उसमें करंट आएँगे, एडी करंट्स आएँगे, तो उनकी वजह से उसमें मैग्नेटिक फोर्स बनेगा, तो आपको फिर से फोर्स लगाना पड़ेगा। तो आपको ए में लगाना पड़ेगा फोर्स और सी में लगाना पड़ेगा। अगर दोस्तों वो नॉन कंडक्टिंग है तो एडी करंट जो है वो कंडक्ट नहीं हो पाएँगे, तो कहाँ से फोर्स आएगी। तो आप अगला क्वेश्चन दोस्तों ये आपके सामने, a ten mu of capacitor is connected to a two ten volt fifty hertz source as shown in figure, the peak current in the circuit is. तो दोस्तों जो आपको निकालना है आई नॉट आपको दोस्तों निकालना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम I I I R M S निकाल लेते हैं। तो दोस्तों I R M S जो है वो आपका हो जाएगा V R M S upon X C. तो यह आपका हो जाएगा two hundred ten upon X C, यानी कि वन बाई ओमेगा सी, यानी कि one by ten mu F into omega. तो ओमेगा दोस्तों आप कैसे निकालेंगे, टू पाई इंटू फिफ्टी कर देंगे तो यहाँ से ये हंड्रेड आ जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ से आप I R M S निकाल सकते हैं और जो आपका जो I R M S होता है वो आपका I naught by root two होता है। तो आ, आप यहाँ से आई नॉट भी निकाल सकते हैं। तो जब दोस्तों आप इसको सॉल्व करेंगे तब आपके पास आएगा ये पॉइंट नाइन थ्री एम्पियर के आसपास। तो ये दोस्तों आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको दिया गया है अब metallic bar of Young's modulus point five into ten की power eleven newton per metre square and coefficient of linear thermal expansion ten की power minus five per coulomb, length one centimetre and area of cross section ten की power minus three metre square is heated from ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तो hundred degree Celsius without expansion or bending the compressive force developed is. तो दोस्तों जो फोर्स होती है वो होती है gamma A alpha delta T. तो ये अब आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ये ये जब दोस्तों आप आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा फिफ्टी इंटू टेन की पावर थ्री न्यूटन के आसपास। तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन दोस्तों, an iron bar of length L has magnetic moment M, it is bent at the middle of its length such that two arms make an angle sixty degree with each other, the magnetic moment of this new magnet is. तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो आपका जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो होता है आपका M into L, pole strength into length. जब दोस्तों इसको आप मोड़ देंगे एल बाई टू यहाँ हो जाएगा और एल बाई टू यहाँ हो जाएगा, क्योंकि आप आपसे कहा गया है बीच से मोड़ा है। तो, तो जब दोस्तों आप इस का आप वेक्टर निकालेंगे तो ये दोस्तों एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा। तो यहाँ पर भी दोस्तों ये एल बाई टू ही आएगा, तो M into L by two यानी कि एम बाई टू। तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, if the plates of a parallel plate capacitor connected to the battery are moved close to each other then, तो दोस्तों जो आपका जो कैपेसिटेंस होता है वो होता है आपका epsilon naught A by D, जहाँ पर जो डी होता है आपका डिस्टेंस बिटवीन टू प्लेट्स होता है। ज-, जब आप इसको कम करेंगे तो जो कैपेसिटेंस है आपका बढ़ेगा, तो सी तो बढ़ेगा ही। तो आपका जो ये ऑप्शन है इसको आप एलिमिनेट कर सकते हैं। चार्ज भी दोस्तों बढ़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपका Q is equal to C V होता है, सी बढ़ेगा तो आपका चार्ज भी बढ़ेगा। तो आपका ए जो है वो भी सही है, ए और सी आपके दोनों सही हैं। बी दोस्तों आपका सही नहीं है कि energy stored in it decreases, क्योंकि दोस्तों हाफ सी वी स्क्वायर में अगर सी जो बढ़ेगा तो आपको जो वी है वो, वो भी बढ़ेगा। तो अब जो है यहाँ पर जो एनर्जी स्टोर्ड इन it है वो आपकी इंक्रीज होगी या ये डिक्रीज नहीं होगी। तो आपका जो ए है सी भी सही है और ई भी आपका सही है। तो आपका ये जो बी ऑप्शन है वो आपका करेक्ट। दोस्तों आपको दिया हुआ है a force defined as F is equal to alpha T square plus beta T acts on a particle at given time T, the factor which is dimensionless if alpha and beta are, are constant is. तो दोस्तों ये ऐड हो रहे हैं तो जो अल्फ़ा टी स्क्वायर का जो डायमेंशन होगा वो आपका फोर्स के बराबर होगा, तो अल्फ़ा इंटू टी स्क्वायर। तो आप अब दोस्तों यहाँ से आप अल्फ़ा का डायमेंशन निकाल सकते हैं, टी की power minus two upon T की पावर टू, तो ये टी की power minus two minus two हो जाएगा, यानी कि एम एल टी की पावर माइनस फोर। और सिमिलरली दोस्तों आप निकाल सकते हैं एम एल टी की पावर जो माइनस टू है वो आपका बीटा इंटू टी है, तो ये आपका टी की power minus two upon T यानी कि टी की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। तो ये एम एल टी की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। अब दोस्तों जब आपको नि-, निकालना है कि डायमेंशन लेस आए तो सब चीज़ कट जानी चाहिए, तो अल्फ़ा बीटा दोस्तों प्रोडक्ट में तो नहीं होंगे, तो ये सी ऑप्शन तो आपका नहीं हो सकता। जब दोस्तों आप इसको सॉल्व करेंगे तो दोस्तों आपका आएगा अल्फ़ा टी बाई बीटा, तो यह आपका दोस्तों बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, अल्फ़ा और बीटा के आपको डायमेंशन पता चल गए हैं, आपको वैल्यूज़ रख रख के देख लेनी है। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको और भी आंसर की चाहिए तो आप नीचे से देख सकते हैं, जूलॉजी और बॉटनी के हम आगे क्वेश्चंस आपको दे दे रहे हैं और फिजिकल केमिस्ट्री का भी आप आंसर की देख सकते हैं। Thanks for watching.